Hello friend, welcome to in this video. जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में रिव्यू करेंगे हिंदी भाषा में बनी एक और सुपरहिट फिल्म को। 26 नवंबर 2021 में रिलीज हुई सुपरस्टार सलमान खान और आयुष शर्मा सर के film Antim The Final Truth movie full movie review और इस मूवी से जुड़े रोमांटिक फैक्ट है जो शायद आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों अब आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूले। दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि हमारे चैनल पे movie fact and movie review देखने को मिलता है। तो दोस्तों चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अब बात करें आपको इस फिल्म यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो इस फिल्म को यूट्यूब पे नहीं देख सकते हैं, क्योंकि इस फिल्म को यूट्यूब पे किसी कंपनी ने अपलोड नहीं किया है, इसलिए आपको इस फिल्म यूट्यूब पे देखने को नहीं मिलता। अगर दोस्तों आप इस फिल्म यूट्यूब पे देखना चाहते हैं तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों अब बात करें इस फिल्म का डायरेक्टर महेश मांजरेकर ने इस फिल्म का डायरेक्ट किए थे। दोस्तों अब बात करें इस फिल्म का लिखित महेश मांजरेकर और अभिजीत देशपांडे और सिद्धार्थ ने मिलकर इस तीनों ने मिलकर इस फिल्म का लिखे थे। फिल्म की कहानी प्रवीण, प्रवीण तारदे ने इस फिल्म का कहानी बनाई थी और फिल्म में सलमान खान, आयुष शर्मा, महिमा मकवाना और जीशु सेन गुप्ता जैसे बड़े स्टार आपको इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। दोस्तों अब बात करें इस फिल्म का संगीतकार, इस फिल्म का संगीतकार रवि बसरूर द्वारा इस फिल्म का संगीत दिया गया था, जबकि गाने रवि बसरूर और रितेश, रितेश मोदक द्वारा इस फिल्म का गाना दिया गया था, जो काफी ही पॉपुलर रहा था। और Antim The Final Truth movie का जी स्टूडियो द्वारा वितरित किया गया था। 26 नवंबर 2021 में रिलीज हुई Antim The Final Truth movie का समय सीमा एक से चालीस मिनट की बनाई गई थी और इस फिल्म को इंडिया में रिलीज किया गया था और हिंदी भाषा में बनाया गया था। दोस्तों अब बात करें इस फिल्म की budget in box office collection के बारे में। इस फिल्म को बनाने में 35 करोड़ के आसपास बजट लगा था और इस फिल्म का कुल कारोबार यानी वर्ल्ड वाइड कलेक्शन अंठावन करोड़ का किया था। इस फिल्म ने कमाई के मामले में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। Antim The Final Truth एक 2021 की हिंदी भाषा की एक्शन थ्रिलर फिल्म है। महेश मांजरेकर द्वारा निर्देशित और सलमान खान फिल्म्स द्वारा निर्मित जी स्टूडियो द्वारा वितरित यह मराठी फिल्म मुलशी पैटर्न की रीमेक है और इसमें सलमान खान, आयुष शर्मा और महिमा मकवाना मुख्य भूमिका में है। कहानी इस फिल्म की कहानी एक पुलिस अधिकारी पुल, एक पुलिस अधिकारी सलमान खान और एक गैंगस्टर आयुष शर्मा के बीच आमने सामने के इर्द गिर्द घूमती है। यह किसानों द्वारा सलमान खान की जाने जाने वाली कठिन परिस्थितियों की पड़ताल करती है, जो उसमें जो उसमें से कुछ को अपराध की ओर धकेल देती है। फिल्म को 26 नवंबर 2021 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज किया गया था और इसमें आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसमें आयुष शर्मा और सलमान खान के प्रदर्शन दृश्य, पृष्ठभूमि स्कोर, एक्शन दृश्य को निर्देशक की प्रशंसा की गई थी। फिल्म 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 को अंठावन करोड़ का कलेक्शन किया था और इस फिल्म का इस फिल्म ने कमाई के मामले में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था और इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर साबित कर दिया गया था। फिल्म एक आम किसान फिल्म की कहानी के बारे में बात करें तो फिल्म एक आम किसान के जीवन पर एक कहानी के साथ खुलती है, जहां उसे अपनी जमीन बेचने के लिए मजबूर किया जाता है और अपनी जमीन के खेत मज, खेत मजदूर मजदूर के रूप में काम करता है। ऐसी ही एक कहानी है राहुल रुवैया पाटिल राहुल रुवैया पाटिल की उनके उनके पिता उनके पिता दत्ताराम ने भी अपनी जमीन बेच दी थी और अपनी जमीन के चौकीदार के रूप में रह रहे हैं और एक दिन जमीन और एक दिन जमींदार शिंदे राहुल्या के पिता की पिटाई करता है और थके हुए राहुल्या उसे अपनी जमीन वापस लाने की चुनौती देते हैं। जल्द ही जल्द ही उनका परिवार पुणे में शिफ्ट शिफ्ट हो हो शिफ्ट हो जाता है और जहां पति जहां पिता पुत्र दोनों एक सब्जी बाजार में कुल्ली का काम करते हैं। एक दिन जैसे ही स्थानीय गुंडे एक बुढ़े एक बुढ़े व्यक्ति से जबरन पैसा वसूल कर लेते हैं। राहुल राहुल्या की उसकी पिटाई करता है और जेल में बंद जेल में बंद हो जाता है और वह उसकी मुलाकात स्थानीय विधायक के साथ ताकतवर गैंगस्टर नया नया से होती है होती है उसका समर्थन है। जेल से बाहर आने के बाद रा, राहुल ने नया नया से नया से हाथ मिलाया और इसी बीच उसे एक चाय बेचने वाला मंडा से मंडा से भी प्यार हो जाता है।
राहुल ने गलती से मेयर की हत्या हत्या करने के बाद जल्द ही अपना नाम कमा कमा लिया और नया नया ने वहां मौजूद लोगों को झूठे प्रशंसा पत्रों के साथ हत्या हत्या को हत्या को आत्मा के रूप में गढ़कर गढ़कर उसे फिर से फिर से जमानत दे, दे देती है और राहुल्या अपनी नई प्रसिद्धि अपने नई प्रसिद्धि के साथ सब्जी विक्रेता सब्जी सब्जी विक्रेता को समझाने समस्याओं को हल करने का वादा करके यह वादा करता है कि वह उनकी वह उनकी उपज को मजबूत मौजूदा कीमतों मौजूदा कीमतों से अधिक अधिक दरों पर खरीदेगा और हालांकि हालांकि विक्रेताओं विक्रेताओं द्वारा उनकी सराहना की जाती है, लेकिन दत्ताराम ने उसे आविष्कार कर आविष्कार कर, कर दिया और जल्द ही राहुल्या नया के गिरोह में एक प्रमुख सदस्य है और एक दिन पिता पिता और दया पिता और दया नया से शिकायत करते हैं और कि वो राहुल्या के राहुल्या के शिक्षक मास्टर जी के मास्टर जी के स्वा, स्वामित्व वाली भूमि पर सब कब्जा करने में विफल रहे। राहुल्या दोनों अपना अपना निजी हिसाब चुका चुकाता है चुकाता करते हैं और अपने परिवार के सामने उसे गोली मारकर जमीन पर कब्जा कर लेता है। अन्य फिर से नया फिर से फिर से मास्टर जी के चाचा को हत्या बनाकर उसे बाहर निकालती है। अब अब तक कि राहुल्या को उसके परिवार ने पूरी तरह से आविष्कार कर दिया है और उसे और उसे उसके घर से बाहर निकाल दिया गया है। हालांकि मंदा राहुल से अधिकांश है और लेकिन उसका मानना है कि यह वह निर्दोष है और एक दिन नया राहुल्या को अपनी जन्मदिन की पार्टी में अम्र अम आमंत्रित करती है और एक मोड में राहुल्या राहुल्या ने उस रात की उस रात की उसकी हत्या कर दी और यह मानते हुए कि उसने उसने अपनी मां और बहन से यौन संबंध बनाए और इलाके के पुलिसकर्मियों एसआई राजीव राजवीर सिंह हत्या के गवाह है और राहुल्या को शारीरिक विवाह के शारीरिक विवाद के बाद सलाखे के पीछे डाल देता है और कई महीनों के बाद वह जमानत पर बाहर आया। राहुल्या अब शहर का गैंगस्टर है और हर कोई उसे उससे डरता है और एक रात एक रात एक पूर्व किशोर सिद्धार्थ उर्फ सिद्धू मदद के लिए राहुल से मिलने आता है और राहुल्या उसे अपना भाई बना लेता है।
इसी बीच राजीव इसी बीच रा, राजीव राहुल्या को परिवार पर दया आती है और वह लगातार राहुल को कानून हाथ हाथ में लेने पर गंभीर प्रमाण परिमाण परिणाम भुग परिणाम भुगतने की चेतावनी देता है। लेकिन वह एक बाहर वो लेकिन वह एक बाहर हो जाता है और राजीव राजीव अब गैंगस्टर हो हो राजीव अब गैंगस्टर गैंगस्टरों के भाग्य को खुद पर छोड़ने का फैसला करता है। यह जानते हुए कि एक दूसरे के गिरोह में गिरोह को मारने पर कवेल केवल केवल एक ही छूटेगा और एक और वह एक दूसरे को जानने जाने बिना गिरोह के दोनों दोनों के सदस्यों को सदस्य की हत्या करके अंत गिरोह की प्रति प्रति प्रतिदिन प्रतिदिनता को और तेज करता है। और राहुल्या हालांकि अब अब एक राहुल्या अब एक अमीर आदमी है और अकेलापन महसूस महसूस करता है। जैसे ही वह बाजार में जाता है और दत्ताराम उसका दत्ताराम उसका तिरस्कार तिरस्कार करता है और मंदा के पिता सत्या सत्या भी राहुल्या पर चिल्ला चिल्लाते हैं और कि वह अपनी बेटी की शादी उससे कभी नहीं करेंगे। गुस्से में राहुल राहुल ने उसे मार उसे मारा और मंदा फिर राहुल को मारता है और अब और उसे संबंध तोड़ लेता है। राहुल अब भी गैंगस्टर है और अब अब और और भी खूंखार है और वह जबरन जबरन वसूल शुरू करता है और वह कई लोगों की भूमि पर कब्जा करता है। वह दत्ता दत्ताराम की भूमिका पर अपनी नजरें घुमाता है और सीधे सीधे को मारकर अपना प्रति प्रतिशोध लेता है। और एक उत्साहित राहुल्या ने दत्ताराम को दत्ताराम को खबर खबर सजा की, लेकिन वह राहुल्या के जबर जबरदस्त तरीके से कारण जबरदस्त तरीके के कारण हमेशा की तरह खुश नहीं है। भूमि वास्ते भूमि बस्तियों में भूमि बस्तियों में से एक के दौरान वह एक खुशहाल परिवार में आता है और जहां की पिता को अपने बेटों को उपलब्धियों पर गौरव होता है और राहुल का अब हृदय परिवर्तन हुआ।
जैसे ही वह बाजार में लौटता है और वह दर, वह दाता राम से मिलता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है और वह राजनीति और वह राजनीति में शामिल हो जाएगा। और दत्ताराम ने कहा कि उनके पास अपने तरीके के सुधारने के लिए सुधारने के कई मौके थे, लेकिन उन लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। जैसे जैसे ही राहुल्या जाने वाली होती है और मंदा अपनी मंगेतर से उसका परिचय करती है। स्थानीय विधायक को राहुल्या को राजनीति में शामिल होने की सूचना दी दी जाती है और और राहुल्या की हत्या के लिए पिता और दया को सुझाव दिया जाता है। विनायक चतुर्थ विनायक चतुर्थी के विनायक चतुर्थी के दिन पर राजवीर राजवीर और मुठ मुठभेड़ मुठभेड़ और हत्या हत्या विधायक और दोनों राहुल की हत्या के लिए पुणे की सड़क पर उनका पीछा करते हैं। राहुल ने जल्द जल्द से सिंधु को घटना के बारे में फोन किया और उसे सभी को सूचित करने के लिए कहा और सिद्ध को सिद्ध और राहुल बाजार पहुंचे और इसी बीच दत्ताराम भी राजीव को फोन करता है और घटना की सूची सूचना देता है और घटना की सूचना देता है और वह दोनों को पकड़ और वह बाजार में आता है और राहुल्या अब छिपा कर बाहर आती है और दोनों दोनों को दोनों का सामा, सामना दयापित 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 जोड़ी से होता है। जैसे ही दोनों को पकड़ लिया जाता है, राहुल्या ने खुद को पुलिस से पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और सिद्धि ने सिद्धि ने अपनी बंदूक अपनी बंदूक निकाली और राहुल्या को गोली मार दी और जिससे उसकी मौत हो गई। वह बताता है कि वह मास्टर जी का पो, पोता है और उसने बाजार में राहुल्या की हत्या करके अपनी मौत का बदला लेने का वादा किया। राज राजवीर फिर मुठभेड़ मुठभेड़ करता है और दोनों को मार देता है। जैसे ही राहुल्या के साथ वह अंतिम संस्करण किया जा रहा है, हर कोई रोता है और दत्ताराम पागलपन हो दत्ताराम पागलपन पागलपन से हंसते हैं और क्योंकि उन्होंने कम से कम एक बार मुस्कुराने के लिए राहुल के शब्दों की याद दिला याद दिला दी जाती है। राजीव के जाने के बाद वह श्वेता वह सोचता है कि तीन सौ एकड़ के मालिक होने के बावजूद राहुल्या को केवल छः फीट जमीन केवल छः फीट ज़मीन की ज़रूरत है। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता आयुष शर्मा एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फ़िल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने जीजा सलमान खान, अपने जीजा सलमान खान के production love story love story 2018 से फ़िल्म कैरियर की शुरुआत की। उनकी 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 नवीनत नवीनत film at Antim The Final Truth 2021 की समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से प्र, प्रसारित थी और जिन्होंने जिसने उन्होंने सलमान खान के साथ अभिनय किया था। आयुष शर्मा का जन्म 26 अक्टूबर 1990 को मंडी हिमाचल प्रदेश में हुआ था और अनिल और सुनीता शर्मा के घर हुआ था। उनका एक भाई आर्या शर्मा और वह और वह वेद्र वेद्र का कांग्रेस नेता पंडित खुश राम के पोते हैं। 2018 में आयुष शर्मा ने वरीना हुसैन के साथ लव लव यात्री के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जिसने नोवी जिसमें नवोदित नवोदित अभिराज अभिराज मीनावाला द्वारा निर्देशित किया गया था और सलमान खान फिल्म्स के तरह तहत सलमान खान द्वारा निर्मित किया गया था। 2020 में 2020 में वह संगीत वीडियो सजा दो हज़ार बीस में बीस में वह संगीत वीडियो मंजा मंजा से, मंजा में सई मांजरेकर सई मांजरेकर के साथ दिखाई दिए, जिस विशाल मिश्रा में दिख, जिस विशाल मिश्रा में लिखा और संगीत वृद्ध किया है। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेता दबंग खान यानी सलमान खान यानी सलमान खान भारतीय फ़िल्म अभिनेता, भारतीय फ़िल्म अभिनेता जिन्हें दबंग खान के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय फ़िल्म अभिनेता, फ़िल्म निर्माता और टेलीविज़न व्यक्तित्व जो है हिंदी फ़िल्मों में काम करते हैं। तीस साल से अधिक से अधिक के फ़िल्म कैरियर में सलमान खान कई पुरस्कार मिले मिले हैं और जिसमें एक फ़िल्म निर्माता के रूप में दो राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार और अभिनय के लिए दो फिल्मफेयर पुरस्कार भी शामिल है। उन्हें मीडिया के मीडिया में भारतीय सिनेमा के सबसे व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक के रूप में उद्धत किया गया, उद्धृत किया जाता है। फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया में टॉप पेड सौ सेलिब्रिटी और एंटर एंटरटेनर्स की अपनी 2015 की सूची में शामिल किया था शामिल किया था। सलमान खान के साथ बंदे सूची में बंदे सूची में इकहत्तरवें नंबर के लिए अमिताभ बच्चन दोनों की कमाई दोनों की कमाई तैतीस पॉइंट तैतीस पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर के डॉलर के हैं और फोर्ब्स फोर्ब्स 2018 की दुनिया भर में टॉप में से सेलिब्रिटी इंटरटेनर्स की सूची में सूची के अनुसार में खान सलमान खान सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर की कमाई के साथ बिरासी रैंक रैंक के साथ सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय अभिनेता हैं। और दोस्तों बात करें अभिनेता सलमान खान ने अपने अभिनय के अलावा अपने अभिनय के अलावा इनकी इनकी शुरुआत अपने पाठक कथा सलीम खान के सबसे बड़े बेटे सलमान खान सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फ़िल्म बॉबी हो तो बीवी हो तो ऐसी से उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ किया था और जिसके बाद जिसके बाद मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी और मैं उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका निभाई। सलमान खान ने बॉलीवुड में 1990 के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन सहित कई कई प्रस्तुतियों के भूमिकाएँ जारी जारी रखी और उन्नीस सौ चौरानवे एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे और action thriller film Karan Arjun उन्नीस सौ पंचानवे, comedy Bobby, comedy Biwi number one उन्नीस सौ निन्यानवे और पारिवारिक ड्रामा हम आप, हम साथ साथ है उन्नीस सौ निन्यानवे। सन 2000 के दशक में गिरावट गिरावट की एक एक संक्षिप्त संक्षिप्त अवधि के बाद खान ने 2010 में दबंग को दबंग खान 2010 में रेडी 2011 एक था टाइगर 2012 किक 2014 और सुल्तान जैसी सफल एक्शन फ़िल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर अधिक स्टार हासिल किया। 2016 और टाइगर ज़िंदा है 2017 में अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तोता प्रस्तोता और अपने अपने चैरिटी चैरिटी भी चैरिटी भी गाइड हनी ह्यूमन ह्यूमन फाउंडेशन और माध्यम से माध्यम से माननीय कारणों माननीय कारणों में बढ़ाव बढ़ाव देता है और खान का खान का ऑफ़ स्क्रीन जीवन विवा जीवन विवादों जीवन विवादों और कानूनी पे कानूनी पेश परेशानियों से भरा हुआ है और 2015 में उन्होंने लापरवाही से लापरवाही से कई फ़िल्मों में नहीं काम किया है।
सलमान खान की उन्नीस सौ सैंतालीस से सन 2020 तक वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली 10 फिल्मों में अभिनय किया है, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। सलमान खान पाठक कथा लेखक सल, लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमान जिन्होंने सलमान नाम नाम अपना था और और 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुआ। खान का पा, पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमान खान और सलीम सलीम का तलाक हो गया था और उन्होंने उन, उनके पिता उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी की थी और उनके पिता के उनके पिता के साथ बच्चे के बच्चे के बंधन बंधन शत्रुता शत्रुतापूर्ण हो गए और वर्षों बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी और इनके दादा दादी और आकार अल्लाह को अल्लाह कोजई और पशु थे। सलमान खान ने अपने अभिनय की अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से फिल्म फिल्म बीबी हो तो ऐसी से किया था, जो सहायक भूमिका में निभाई थी। सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक फिल्म रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में प्रमुख भूमिका में निभाई, जब जो उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। अपनी रियल अपने रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एक पद का दर्ज हासिल किया था। बाद में उन्होंने निर्देशक सूरज आर बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहायक किया सहयोग किया है और सह कलाकार माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे में पुरस्कार पुरस्कार सत्र के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीते।
इसके, इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फ़िल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। और इसमें वर्ष की सबसे लोकप्रिय फ़िल्म होने की राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। और और कई और बहुत सारे, बहुत ज़्यादा पैसों की कलेक्शन किया था और अधिक से का, अधिक से कमाई दुनिया भर में और इस फ़िल्म ने अधिक से अधिक पैसों की कमाई की और कमाई दुनिया भर में 1.13 मिलियन यूएस 18 मिलियन। यह यह फ़िल्म साल की सबसे बॉलीवुड फ़िल्म बॉलीवुड फ़िल्म हिट बन गई थी और यह बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सूची में सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफ़िस पर इन बॉक्स ऑफ़िस इंडिया के अनुसार यह अब यह अब तक की एक चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ, शाहरुख खान के साथ अभिनय किया और दोनों ने दोनों ने भाइयों को भूमिका निभाई जो प, जो पारिवारिक शत्रु जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मार मार मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं पुनर्जन्म लेते हैं और करण के रूप में उनकी करण के रूप में उनकी भूमिका उन्हें उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशक में बनी पहली फ़िल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह इसमें भी दिखाई दिए और राज कंवर के निर्देशक में तीस राज कंवर के निर्देशक ने जीत को हिट कर दिया और उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज़ हुई, जुड़वा और औज़ार। पूर्व डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी, जहाँ उन्होंने जन्म के समय से अलग हुए और जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पाँच अलग अलग फ़िल्मों में काम किया, जिसमें उनकी पहली film release romantic comedy film Pyaar Kiya तो डरना क्या, जो काजल के साथ थी और जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफल सफलताओं में से एक थी। और इसके बाद मध्यम मध्यम रूप से सफल नाटक जब प्यार जब प्यार किसी से होता है आया, जिसके, जिससे जिससे सलमान खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिससे अपने बेटे होने के वादा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है।
फिल्म में खान के प्रोड खान के प्रदर्शन ने अनुकूल अनुकूल आलोचनात्मक समीक्षा अर्जित की और उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक बीरा एक विस्तारित कैमियो में एक एक विस्तारित कैमियो में थी कैमियो में भी किया है और जिसके लिए उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता श्रेणी के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ निन्यानवे में सलमान खान सलमान खान ने तीन फ़िल्मों में अभिनय अभिनय किया। हम साथ साथ है और एस्टे और we stand united, Biwi number one और हम दिल दे चुके सनम, हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और संजय और अजय देवगन के साथ जिस जिसने उन्हें फिल्म फेयर में एक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नाटक नामांकन दिलाया। पुरस्कार और पुरस्कार फ़िल्म में उनके प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई और जिसमें रेडिफ रेडिफ की शर्मिला टेलीकॉम ने कहा कि सल, सलमान खान सलमान खान प्यारे हैं और वह नाटकीय दृश्य में नाटकीय दृश्य में हेम और करते हैं और लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्य को करते हैं और बहुत ही सहज दिखाते हैं। सन 2000 में सन 2000 में खान, सलमान खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जो जिसके सेरोगेट बच्चे के जन्म के मुद्दे को मुद्दे को संबोधित किया है। इसमें खान ने, सलमान खान ने एक अमीर उद्योगपति की भूमिका निभाई, जो अपनी पत्नी को बंजा होने के बाद एक सेरोगेट सेरोगेट माँ का काम काम पर रखता है। और इसमें आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसमें आयुष शर्मा और सलमान खान के प्रदर्शन दृश्य, पृष्ठभूमि स्कोर, एक्शन दृश्य को निर्देशक की प्रशंसा की गई थी। फिल्म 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 को अंठावन करोड़ का कलेक्शन किया था और इस फ़िल्म का इस फ़िल्म ने कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और इस फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर साबित कर दिया गया था। फ़िल्म एक आम किसान, फ़िल्म की कहानी के बारे में बात करें तो फ़िल्म एक आम किसान के जीवन पर एक कहानी के साथ खुलती है, जहां उसे अपनी ज़मीन बेचने के लिए मजबूर किया जाता है और अपनी ज़मीन के खेत मज, खेत मजदूर मजदूर के रूप में काम करता है। ऐसी ही एक कहानी है राहुल रुवैया पाटिल राहुल रुवैया पाटिल की उनके उनके पिता उनके पिता दत्ताराम ने भी अपनी जमीन बेच दी थी और अपनी जमीन के चौकीदार के रूप में रह रहे हैं। और एक दिन जमीन और एक दिन जमींदार शिंदे राहुल्या के पिता की पिटाई करता है और थके हुए राहुल्या उसे अपनी जमीन वापस लाने की चुनौती देते हैं। जल्द ही जल्द ही उनका परिवार पुणे में शिफ्ट शिफ्ट हो जा, हो शिफ्ट हो जाता है और जहां पति जहां पिता पुत्र दोनों एक सब्जी बाजार में कुल्ली का काम करते हैं। एक दिन जैसे ही स्थानीय गुंडे एक बुढ़े एक बुढ़े व्यक्ति से जबरन पैसा वसूल कर लेते हैं। राहुल राहुल्या की उसकी पिटाई करता है और जेल में बंद जेल में बंद हो जाता है और वह उसकी मुलाकात स्थानीय विधायक के साथ ताकतवर गैंगस्टर नया नया से होती है होती है उसका समर्थन है। जेल से बाहर आने के बाद रा, राहुल ने नया नया से नया से हाथ मिलाया और इसी बीच उसे एक चाय बेचने वाला मंडा से मंडा से भी प्यार हो जाता है। राहुल ने गलती से मेयर की हत्या हत्या करने के बाद जल्द ही अपना नाम कमा कमा लिया और नया नया ने वहां मौजूद लोगों को झूठे प्रशंसा पत्रों के साथ हत्या हत्या को हत्या को आत्मा के रूप में गढ़कर गढ़कर उसे फिर से फिर से जमानत दे, दे देती है और राहुल अपनी नई प्रसिद्धि अपने नई प्रसिद्धि के साथ सब्जी विक्रेता सब्जी सब्जी विक्रेता को समझाने समस्याओं को हल करने का वादा करके यह वादा करता है कि वह उनकी वह उनकी उपज को मजबूत मौजूदा कीमतों मौजूदा कीमतों से अधिक अधिक दरों पर खरीदेगा और हालांकि हालांकि विक्रेता विक्रेताओं द्वारा उनकी सराहना की जाती है, लेकिन दत्ताराम ने उसे आविष्कार कर आविष्कार कर, कर दिया और जल्द ही राहुल नया के गिरोह में एक प्रमुख सदस्य है और एक दिन पिता पिता और दया पिता और दया नया से शिकायत करते हैं और कि वो राहुल्या के राहुल्या के शिक्षक मास्टर जी के मास्टर जी के स्वा स्वामित्व वाली भूमि पर सब कब्जा करने में विफल रहे। राहुल्या दोनों अपना अपना निजी हिसाब चुका चुकाता है चुकाता करते हैं और अपने परिवार के सामने उसे गोली मारकर जमीन पर कब्जा कर लेता है। अन्य फिर से नया फिर से फिर से मास्टर जी के चाचा को हत्या बनाकर उसे बाहर निकालती है। अब अब तक कि राहुल को उसके परिवार ने पूरी तरह से आविष्कार कर दिया है और उसे और उसे उसके घर से बाहर निकाल दिया गया है। हालांकि मंदा राहुल से अधिकांश है और लेकिन उसका मानना है कि यह वह निर्दोष है और एक दिन नया राहुल्या को अपनी जन्मदिन की पार्टी में अम्र अम आमंत्रित करती है और एक मोड में राहुल्या राहुल्या ने उस रात की उस रात की उसकी हत्या कर दी और यह मानते हुए कि उसने उसने अपनी मां और बहन से यौन संबंध बनाए और इलाके के पुलिसकर्मियों एसआई राजीव राजवीर सिंह हत्या के गवाह है और राहुल्या को शारीरिक विवाह के शारीरिक विवाद के बाद सलाखे के पीछे डाल देता है और कई महीनों के बाद वह जमानत पर बाहर आया। राहुल्या अब शहर का गैंगस्टर है और हर कोई उसे उससे डरता है और एक रात एक रात एक पूर्व किशोर सिद्धार्थ उर्फ सिद्धू मदद के लिए राहुल से मिलने आता है और राहुल्या उसे अपना भाई बना लेता है। इसी बीच राजीव इसी बीच रा, राजीव राहुल्या को परिवार पर दया आती है और वह लगातार राहुल को कानून हाथ हाथ में लेने पर गंभीर प्रमाण परिमाण परिणाम भुग परिणाम भुगतने की चेतावनी देता है। लेकिन वह एक बाहर वो लेकिन वह एक बाहर हो जाता है और राजीव राजीव अब गैंगस्टर हो हो राजीव अब गैंगस्टर गैंगस्टरों के भाग्य को खुद पर छोड़ने का फैसला करता है। यह जानते हुए कि एक दूसरे के गिरोह में गिरोह को मारने पर कवेल केवल केवल एक ही छूटेगा और एक और वह एक दूसरे को जानने जाने बिना गिरोह के दोनों दोनों के सदस्यों को सदस्य की हत्या करके अंत गिरोह की प्रति प्रति प्रतिदिन प्रतिदिनता को और तेज करता है। और राहुल्या हालांकि अब अब एक राहुल्या अब एक अमीर आदमी है और अकेलापन महसूस महसूस करता है। जैसे ही वह बाजार में जाता है और दत्ताराम उसका दत्ताराम उसका तिरस्कार तिरस्कार करता है और मंदा के पिता सत्या सत्या भी राहुल्या पर चिल्ला चिल्लाते हैं और कि वह अपनी बेटी की शादी उससे कभी नहीं करेंगे। गुस्से में राहुल राहुल ने उसे मार उसे मारा और मंदा फिर राहुल को मारता है और अब और उसे संबंध तोड़ लेता है। राहुल्या अब भी गैंगस्टर है और अब अब और और भी खूंखार है और वह जबरन जबरन वसूल शुरू करता है और वह कई लोगों की भूमि पर कब्जा करता है। वह दत्ता दत्ताराम की भूमिका पर अपनी नजरें घुमाता है और सिद्धे सिद्धे को मारकर अपना प्रति प्रतिशोध लेता है और एक उत्साहित राहुल्या ने दत्ताराम को दत्ताराम को खबर खबर सजा की, लेकिन वह राहुल्या के जबर जबरदस्त तरीके से कारण जबरदस्त तरीके के कारण हमेशा की तरह खुश नहीं है। भूमि वास्त भूमि बस्तियों में भूमि बस्तियों में से एक के दौरान वह एक खुशहाल परिवार में आता है और जहां की पिता को अपने बेटों को उपलब्धियों पर गौरव होता है और राहुल का अब हृदय परिवर्तन हुआ। जैसे ही वह बाजार में लौटता है और वह दर, वह दाता राम से मिलता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है और वह राजनीति और वह राजनीति में शामिल हो जाएगा। और दत्ताराम ने कहा कि उनके पास अपने तरीके के सुधारने के लिए सुधारने के कई मौके थे, लेकिन उन लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। जैसे जैसे ही राहुल्या जाने वाली होती है और मंदा अपनी मंगेतर से उसका परिचय करती है। स्थानीय विधायक को राहुल्या को राजनीति में शामिल होने की सूचना दी दी जाती है और और राहुल्या की हत्या के लिए पिता और दया को सुझाव दिया जाता है। विनायक चतुर्थ विनायक चतुर्थी के विनायक चतुर्थी के दिन पर राजवीर राजवीर और मुठ मुठभेड़ मुठभेड़ और हत्या हत्या विधायक और दोनों राहुल की हत्या के लिए पुणे की सड़क पर उनका पीछा करते हैं। राहुल ने जल्द जल्द से सिंधु को घटना के बारे में फोन किया और उसे सभी को सूचित करने के लिए कहा और सिद्ध को सिद्ध और राहुल बाजार पहुंचे और इसी बीच दत्ताराम भी राजीव को फोन करता है और घटना की सूची सूचना देता है और घटना की सूचना देता है और वह दोनों को पकड़ और वह बाजार में आता है और राहुल्या अब छिपाकर बाहर आती है और दोनों दोनों को दोनों का सामा, सामना दयापित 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 जोड़ी से होता है। जैसे ही दोनों को पकड़ लिया जाता है, राहुल्या ने खुद को पुलिस से पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और सिद्धि ने सिद्धि ने अपनी बंदूक अपनी बंदूक निकाली और राहुल्या को गोली मार दी और जिससे उसकी मौत हो गई। वह बताता है कि वह मास्टर जी का पो, पोता है और उसने बाजार में राहुल्या की हत्या करके अपनी मौत का बदला लेने का वादा किया। राज राजवीर फिर मुठभेड़ मुठभेड़ करता है और दोनों को मार देता है। जैसे ही राहुल्या के साथ वह अंतिम संस्करण किया जा रहा है, हर कोई रोता है और दत्ताराम पागलपन हो दत्ताराम पागलपन पागलपन से हंसते हैं और क्योंकि उन्होंने कम से कम एक बार मुस्कुराने के लिए राहुल के शब्दों की याद दिला याद दिला दी जाती है। राजीव के जाने के बाद वह श्वेता वह सोचता है कि तीन सौ एकड़ के मालिक होने के बावजूद राहुल्या को केवल छः फीट जमीन केवल छः फीट जमीन की जरूरत है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता आयुष शर्मा एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने जीजा सलमान खान अपने जीजा सलमान खान के production love story love story 2018 से फिल्म कैरियर की शुरुआत की। उनकी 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 नवीनत नवीनत film at Antim the final truth 2021 की समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से प्र, प्रसारित थी और जिन्होंने जिसने उन्होंने सलमान खान के साथ अभिनय किया था। आयुष शर्मा का जन्म 26 अक्टूबर 1990 को मंडी हिमाचल प्रदेश में हुआ था और अनिल और सुनीता शर्मा के घर हुआ था। उनका एक भाई आर्या शर्मा और वह और वह वेद्रा वेद्रा का कांग्रेस नेता पंडित खुश राम के पोते हैं। 2018 में आयुष शर्मा ने वरीना हुसैन के साथ लव लव यात्री के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जिसने नोवी जिसमें नवोदित नवोदित अभिराज अभिराज मीनावाला द्वारा निर्देशित किया गया था और सलमान खान फिल्म्स के तरह तहत सलमान खान द्वारा निर्मित किया गया था। 2020 में 2020 में वह संगीत वीडियो सजा दो हज़ार बीस में बीस में वह संगीत वीडियो मंजा मंजा से मंजा में सई मांजरेकर सई मांजरेकर के साथ दिखाई दिए, जिस विशाल मिश्रा में जिस विशाल मिश्रा में लिखा और संगीत वृद्ध किया है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता दबंग खान यानी सलमान खान यानी सलमान खान भारतीय फिल्म अभिनेता भारतीय फिल्म अभिनेता जिन्हें दबंग खान के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और टेलीविजन व्यक्तित्व जो है हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। तीस साल से अधिक से अधिक के फिल्म कैरियर में सलमान खान कई पुरस्कार मिले मिले हैं और जिसमें एक फिल्म निर्माता के रूप में दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और अभिनय के लिए दो फिल्मफेयर पुरस्कार भी शामिल है। उन्हें मीडिया के मीडिया में भारतीय सिनेमा के सबसे व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक के रूप में उद्धत किया गया उद्धृत किया जाता है। फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया में टॉप पेड सौ सेलिब्रिटी और एंटर एंटरटेनर्स की अपनी 2015 की सूची में शामिल किया था शामिल किया था। सलमान खान के साथ बंदे सूची में बंदे सूची में इकहत्तरवें नंबर के लिए अमिताभ बच्चन दोनों की कमाई दोनों की कमाई तैतीस पॉइंट तैतीस पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर के डॉलर के हैं और फोर्ब्स फोर्ब्स 2018 की दुनिया भर में टॉप में से सेलिब्रिटी इंटरटेनर्स की सूची में सूची के अनुसार में खान सलमान खान सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर की कमाई के साथ बिरासी रैंक रैंक के साथ सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय अभिनेता हैं। और दोस्तों बात करें अभिनेता सलमान खान ने अपने अभिनय के अलावा अपने अभिनय के अलावा इनकी इनकी शुरुआत अपने पाठक कथा सलीम खान के सबसे बड़े बेटे सलमान खान सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म बॉबी हो तो बीवी हो तो ऐसी से उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ किया था और जिसके बाद जिसके बाद मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी और मैं उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका निभाई।
सलमान खान ने बॉलीवुड में 1990 के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन सहित कई कई प्रस्तुतियों के भूमिकाएँ जारी जारी रखी और उन्नीस सौ चौरानवे एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे और action thriller film Karan Arjun उन्नीस सौ पंचानवे, comedy Bobby, comedy Biwi number one उन्नीस सौ निन्यानवे और पारिवारिक ड्रामा हम आप, हम साथ साथ है उन्नीस सौ निन्यानवे। सन 2000 के दशक में गिरावट गिरावट की एक एक संक्षिप्त संक्षिप्त अवधि के बाद खान ने 2010 में दबंग को दबंग खान 2010 में रेडी 2011 एक था टाइगर 2012 किक 2014 और सुल्तान जैसी सफल एक्शन फ़िल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर अधिक स्टार हासिल किया। 2016 और टाइगर ज़िंदा है 2017 में अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तोता प्रस्तोता और अपने अपने चैरिटी चैरिटी भी चैरिटी भी गाइड हनी ह्यूमन ह्यूमन फाउंडेशन और माध्यम से माध्यम से माननीय कारणों माननीय कारणों में बढ़ाव बढ़ाव देता है और खान का खान का ऑफ़ स्क्रीन जीवन विवा जीवन विवादों जीवन विवादों और कानूनी पे कानूनी पेश परेशानियों से भरा हुआ है और 2015 में उन्होंने लापरवाही से लापरवाही से कई फ़िल्मों में नहीं काम किया है। सलमान खान की उन्नीस सौ सैंतालीस से सन 2020 तक वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली दस फ़िल्मों में अभिनय किया है, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। सलमान खान पाठक कथा लेखक सल, लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक, उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमान जिन्होंने सलमान नाम नाम अपना था और और 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुआ। खान का पा, पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमान खान और सलीम सलीम का तलाक हो गया था और उन्होंने उन उनके पिता उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी की थी और उनके पिता के उनके पिता के साथ बच्चे के बच्चे के बंधन बंधन शत्रुता शत्रुतापूर्ण हो गए और वर्षों बाद ही ठीक हुए।
सलमान खान के दादा दादी और इनके दादा दादी और आकार अल्लाह को अल्लाह कोजई और पशु थे। सलमान खान ने अपने अभिनय की अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से फ़िल्म फ़िल्म बीबी हो तो ऐसी से किया था, जो सहायक भूमिका में निभाई थी। सूरज और बड़जात्या की रोमांटिक फ़िल्म, रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा फ़िल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में प्रमुख भूमिका में निभाई, जब जो उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म बन गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। अपनी रियल, अपने रिलीज़ के समय फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही और लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एक पथ का दर्ज हासिल किया था। बाद में उन्होंने निर्देशक सूरज आर बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहायक किया, सहयोग किया है और सह कलाकार माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे में पुरस्कार पुरस्कार सत्र के दौरान फ़िल्म ने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीते। इसके, इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फ़िल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। और इसमें वर्ष की सबसे लोकप्रिय फ़िल्म होने की राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। और और कई और बहुत सारे, बहुत ज़्यादा पैसों की कलेक्शन किया था और अधिक से का, अधिक से कमाई दुनिया भर में और इस फ़िल्म ने अधिक से अधिक पैसों की कमाई की और कमाई दुनिया भर में 1.13 मिलियन यूएस 18 मिलियन। यह यह फ़िल्म साल की सबसे बॉलीवुड फ़िल्म बॉलीवुड फ़िल्म हिट बन गई थी और यह बॉक्स ऑफ़िस पर इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सूची में सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफ़िस पर इन बॉक्स ऑफ़िस इंडिया के अनुसार यह अब यह अब तक की एक चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ, शाहरुख खान के साथ अभिनय किया और दोनों ने दोनों ने भाइयों को भूमिका निभाई जो प, जो पारिवारिक शत्रु जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मार मार मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं पुनर्जन्म लेते हैं और करण के रूप में उनकी।
करण के रूप में उनकी भूमिका उन्हें उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशक में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह इसमें भी दिखाई दिए और राज कंवर के निर्देशक में तीस राज कंवर के निर्देशक ने जीत को हिट कर दिया और उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार। पूर्व डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी, जहां उन्होंने जन्म के समय से अलग हुए और जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया, जिसमें उनकी पहली film release romantic comedy film Pyaar Kiya तो डरना क्या, जो काजल के साथ थी और जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफल सफलताओं में से एक थी। और इसके बाद मध्यम मध्यम रूप से सफल नाटक जब प्यार जब प्यार किसी से होता है आया, जिसके जिससे जिससे सलमान खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिससे अपने बेटे होने के वादा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के खान के प्रदर्शन ने अनुकूल अनुकूल आलोचनात्मक समीक्षा अर्जित की और उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक बीरा एक विस्तारित कैमियो में एक एक विस्तारित कैमियो में थी कैमियो में भी किया है और जिसके लिए उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया था। और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता श्रेणी के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ निन्यानवे में सलमान खान सलमान खान ने तीन फिल्मों में अभिनय अभिनय किया, हम साथ साथ है और एस्टे और we stand united, Biwi number one और हम दिल दे चुके सनम हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और संजय और अजय देवगन के साथ, जिस जिसने उन्हें फिल्मफेयर में एक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नाटक नामांकन दिलाया। पुरस्कार और पुरस्कार फिल्म में उनके प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई और जिसमें रेडिफ रेडिफ की शर्मिला टेलीकॉम ने कहा कि सल, सलमान खान सलमान खान प्यारे हैं और वह नाटकीय दृश्य में नाटकीय दृश्य में हैम और करते हैं और लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्य को करते हैं और बहुत ही सहज दिखाते हैं।
सन 2000 में सन 2000 में खान सलमान खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जो जिसके सेरोगेट बच्चे के जन्म के मुद्दे को मुद्दे को संबोधित किया है। इसमें खान ने सलमान खान ने एक अमीर उद्योगपति की भूमिका निभाई, जो अपनी पत्नी को बंजा होने के बाद एक सेरोगेट सेरोगेट मां का काम काम पर रखता है। रेडिफ रेडिफ की रेडिफ की कुशन सुकन्या वर्मा ने लिखा कि फ़िल्म में एक बेतु एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन कलाकारों की सहज प्रदर्शन की इसकी अन्य खामोशी की काम करने के मदद मिली। और उन्हें से और 2007 की शुरुआत में कलाकार की टुकड़ियों वाली फ़िल्म सलमान खान ए एक्स में से की थी और वह बॉलीवुड फ़िल्म में Marigold an Marigold an an adventure in India में अमेरिकी अभिनेत्री अली आर्टर के साथ दिखाई दिए। फ़िल्म में एक भारतीय पुरुष और एक अमेरिकी महिला के प्रेम कहानी बताई गई थी। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री महिमा मकवाना। महिमा मकवाना एक भारतीय अभिनेत्री है जो टेलीविज़न शो के साथ साथ हिंदी और तेलुगु भाषा की फ़िल्मों में भी काम करती है। और इन्हें मिले जब हम हम तुम और बालिका बालिका वधू में वधू के साथ वधू के साथ टेलीविज़न में प्रवेश करने के बाद महिमा मकवाना प्रमुखता से बढ़ी और जी टीवी के लोकप्रिय लोकप्रिय शो आरोप शो आरोप शो ओपेरा और सपने सपने सुहाना लड़का लड़ लड़कपन के लड़कपन में अपने चरित्र रचना रचने के माध्यम से एक घरेलू नाम बन गया। फ़िल्म को 26 नवंबर 2021 को दुनिया भर में नाटकीय रूप से रिलीज़ किया गया था और इसमें आलोचकों से सकारात्मक समीक्षा मिली, जिसमें आयुष शर्मा और सलमान खान के प्रदर्शन दृश्य, पृष्ठभूमि स्कोर, एक्शन दृश्य को निर्देशक की प्रशंसा की गई थी। फ़िल्म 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 को आठ अंठावन करोड़ का कलेक्शन किया था और इस फ़िल्म का इस फ़िल्म ने कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और इस फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर साबित कर दिया गया था। फ़िल्म एक आम किसान, फ़िल्म की कहानी के बारे में बात करें तो फ़िल्म एक आम किसान के जीवन पर एक कहानी के साथ खुलती है, जहां उसे अपनी ज़मीन बेचने के लिए मजबूर किया जाता है और अपनी ज़मीन के खेत मज, खेत मजदूर मजदूर के रूप में काम करता है। ऐसी ही एक कहानी है राहुल रुवैया पाटिल राहुल रुवैया पाटिल की उनके उनके पिता उनके पिता दत्ताराम ने भी अपनी जमीन बेच दी थी और अपनी जमीन के चौकीदार के रूप में रह रहे हैं। और एक दिन जमीन और एक दिन जमींदार शिंदे राहुल्या के पिता की पिटाई करता है और थके हुए राहुल्या उसे अपनी जमीन वापस लाने की चुनौती देते हैं। जल्द ही जल्द ही उनका परिवार पुणे में शिफ्ट हो हो शिफ्ट हो जाता है और जहां पति जहां पिता पुत्र दोनों एक सब्जी बाजार में कुल्ली का काम करते हैं। एक दिन जैसे ही स्थानीय गुंडे एक बुढ़े एक बुढ़े व्यक्ति से जबरन पैसा वसूल कर लेते हैं। राहुल राहुल्या की उसकी पिटाई करता है और जेल में बंद जेल में बंद हो जाता है और वह उसकी मुलाकात स्थानीय विधायक के साथ ताकतवर गैंगस्टर नया नया से होती है होती है उसका समर्थन है। जेल से बाहर आने के बाद रा, राहुल ने नया नया से नया से हाथ मिलाया और इसी बीच उसे एक चाय बेचने वाला मंडा से मंडा से भी प्यार हो जाता है। राहुल ने गलती से मेयर की हत्या हत्या करने के बाद जल्द ही अपना नाम कमा कमा लिया और नया नया ने वहां मौजूद लोगों को झूठे प्रशंसा पत्रों के साथ हत्या हत्या को हत्या को आत्मा के रूप में गढ़कर गढ़कर उसे फिर से फिर से जमानत दे दे देती है और राहुल अपनी नई प्रसिद्धि अपने नई प्रसिद्धि के साथ सब्जी विक्रेता सब्जी सब्जी विक्रेता को समझाने समस्याओं को हल करने का वादा करके यह वादा करता है कि वह उनकी वह उनकी उपज को मजबूत मौजूदा कीमतों मौजूदा कीमतों से अधिक अधिक दरों पर खरीदेगा और हालांकि हालांकि विक्रेताओं विक्रेताओं द्वारा उनकी सराहना की जाती है, लेकिन दत्ताराम ने उसे आविष्कार कर आविष्कार कर, कर दिया और जल्द ही राहुल नया के गिरोह में एक प्रमुख सदस्य है और एक दिन पिता पिता और दया पिता और दया नया से शिकायत करते हैं और कि वो राहुल्या के राहुल्या के शिक्षक मास्टर जी के मास्टर जी के स्वा स्वामित्व वाली भूमि पर सब कब्जा करने में विफल रहे।
राहुल्या दोनों अपना अपना निजी हिसाब चुका चुकाता है चुकाता करते हैं और अपने परिवार के सामने उसे गोली मारकर जमीन पर कब्जा कर लेता है। अन्य फिर से नया फिर से फिर से मास्टर जी के चाचा को हत्या बनाकर उसे बाहर निकालती है। अब अब तक कि राहुल्या को उसके परिवार ने पूरी तरह से आविष्कार कर दिया है और उसे और उसे उसके घर से बाहर निकाल दिया गया है। हालांकि मंदा राहुल से अधिकांश है और लेकिन उसका मानना है कि यह वह निर्दोष है और एक दिन नया राहुल्या को अपनी जन्मदिन की पार्टी में अम्र अम आमंत्रित करती है और एक मोड में राहुल्या राहुल्या ने उस रात की उस रात की उसकी हत्या कर दी और यह मानते हुए कि उसने उसने अपनी मां और बहन से यौन संबंध बनाए और इलाके के पुलिसकर्मियों एसआई राजीव राजवीर सिंह हत्या के गवाह है और राहुल्या को शारीरिक विवाह के शारीरिक विवाद के बाद सलाखे के पीछे डाल देता है और कई महीनों के बाद वह जमानत पर बाहर आया। राहुल्या अब शहर का गैंगस्टर है और हर कोई उसे उससे डरता है और एक रात एक रात एक पूर्व किशोर सिद्धार्थ उर्फ सिद्धू मदद के लिए राहुल से मिलने आता है और राहुल्या उसे अपना भाई बना लेता है। इसी बीच राजीव इसी बीच रा, राजीव राहुल्या को परिवार पर दया आती है और वह लगातार राहुल को कानून हाथ हाथ में लेने पर गंभीर प्रमाण परिमाण परिणाम भुग परिणाम भुगतने की चेतावनी देता है। लेकिन वह एक बाहर वो लेकिन वह एक बाहर हो जाता है और राजीव राजीव अब गैंगस्टर हो हो राजीव अब गैंगस्टर गैंगस्टरों के भाग्य को खुद पर छोड़ने का फैसला करता है। यह जानते हुए कि एक दूसरे के गिरोह में गिरोह को मारने पर कवेल केवल केवल एक ही छूटेगा और एक और वह एक दूसरे को जानने जाने बिना गिरोह के दोनों दोनों के सदस्यों को सदस्य की हत्या करके अंत गिरोह की प्रति प्रति प्रतिदिन प्रतिदिनता को और तेज करता है। और राहुल्या हालांकि अब अब एक राहुल्या अब एक अमीर आदमी है और अकेलापन महसूस महसूस करता है। जैसे ही वह बाजार में जाता है और दत्ताराम उसका दत्ताराम उसका तिरस्कार तिरस्कार करता है और मंदा के पिता सत्या सत्या भी राहुल्या पर चिल्ला, चिल्लाते हैं और कि वह अपनी बेटी की शादी उससे कभी नहीं करेंगे। गुस्से में राहुल राहुल ने उसे मार, उसे मारा और मंदा फिर राहुल को मारता है और अब, और उसे संबंध तोड़ लेता है। राहुल्या अब भी गैंगस्टर है और अब अब और और भी खूंखार है और वह जबरन जबरन वसूल शुरू करता है और वह कई लोगों की भूमि पर कब्जा करता है। वह दत्ता दत्ताराम की भूमिका पर अपनी नजरें घुमाता है और सीधे सीधे को मारकर अपना प्रति, प्रतिशोध लेता है और एक उत्साहित राहुल्या ने दत्ताराम को दत्ताराम को खबर खबर सजा की, लेकिन वह राहुल्या के जबर, जबरदस्त तरीके से कारण, जबरदस्त तरीके के कारण हमेशा की तरह खुश नहीं है। भूमि वास्त, भूमि बस्तियों में, भूमि बस्तियों में से एक के दौरान वह एक खुशहाल परिवार में आता है और जहां की पिता को अपने बेटों को उपलब्धियों पर गौरव होता है और राहुल का अब हृदय परिवर्तन हुआ। जैसे ही वह बाजार में लौटता है और वह दर, वह दाता राम से मिलता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है और वह राजनीति और वह राजनीति में शामिल हो जाएगा। और दत्ताराम ने कहा कि उनके पास अपने तरीके के सुधारने के लिए सुधारने के कई मौके थे, लेकिन उन लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। जैसे जैसे ही राहुल्या जाने वाली होती है और मंदा अपनी मंगेतर से उसका परिचय करती है। स्थानीय विधायक को राहुल्या को राजनीति में शामिल होने की सूचना दी दी जाती है और और राहुल्या की हत्या के लिए पिता और दया को सुझाव दिया जाता है। विनायक चतुर्थ विनायक चतुर्थी के विनायक चतुर्थी के दिन पर राजवीर राजवीर और मुठ मुठभेड़ मुठभेड़ और हत्या हत्या विधायक और दोनों राहुल की हत्या के लिए पुणे की सड़क पर उनका पीछा करते हैं। राहुल ने जल्द जल्द से सिंधु को घटना के बारे में फोन किया और उसे सभी को सूचित करने के लिए कहा और सिद्ध को सिद्ध और राहुल बाजार पहुंचे और इसी बीच दत्ताराम भी राजीव को फोन करता है और घटना की सूची सूचना देता है और घटना की सूचना देता है और वह दोनों को पकड़ और वह बाजार में आता है और राहुल्या अब छिपा कर बाहर आती है और दोनों दोनों को दोनों का सामा, सामना दयापित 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 जोड़ी से होता है। जैसे ही दोनों को पकड़ लिया जाता है, राहुल्या ने खुद को पुलिस से पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और सिद्धि ने सिद्धि ने अपनी बंदूक अपनी बंदूक निकाली और राहुल्या को गोली मार दी और जिससे उसकी मौत हो गई। वह बताता है कि वह मास्टर जी का पो, पोता है और उसने बाजार में राहुल्या की हत्या करके अपनी मौत का बदला लेने का वादा किया। राज राजवीर फिर मुठभेड़ मुठभेड़ करता है और दोनों को मार देता है। जैसे ही राहुल्या के साथ वह अंतिम संस्करण किया जा रहा है, हर कोई रोता है और दत्ताराम पागलपन हो दत्ताराम पागलपन पागलपन से हंसते हैं और क्योंकि उन्होंने कम से कम एक बार मुस्कुराने के लिए राहुल के शब्दों की याद दिला याद दिला दी जाती है। राजीव के जाने के बाद वह श्वेता वह सोचता है कि तीन सौ एकड़ के मालिक होने के बावजूद राहुल्या को केवल छः फीट जमीन केवल छः फीट जमीन की जरूरत है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता आयुष शर्मा एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने जीजा सलमान खान अपने जीजा सलमान खान के production love story love story 2018 से फिल्म कैरियर की शुरुआत की। उनकी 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 नवीनत नवीनत film at Antim the final truth 2021 की समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से प्र, प्रसारित थी और जिन्होंने जिसने उन्होंने सलमान खान के साथ अभिनय किया था। आयुष शर्मा का जन्म 26 अक्टूबर 1990 को मंडी हिमाचल प्रदेश में हुआ था और अनिल और सुनीता शर्मा के घर हुआ था। उनका एक भाई आर्या शर्मा और वह और वह वेद्र वेद्र का कांग्रेस नेता पंडित खुश राम के पोते हैं। 2018 में आयुष शर्मा ने वरीना हुसैन के साथ लव लव यात्री के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जिसने नोवी जिसमें नवोदित नवोदित अभिराज अभिराज मीनावाला द्वारा निर्देशित किया गया था और सलमान खान फिल्म्स के तरह तहत सलमान खान द्वारा निर्मित किया गया था। 2020 में 2020 में वह संगीत वीडियो सजा दो हज़ार बीस में बीस में वह संगीत वीडियो मंजा मंजा से मंजा में सही मंजे कर सई मांजरेकर के साथ दिखाई दिए, जिस विशाल मिश्रा में जिस विशाल मिश्रा में लिखा और संगीत वृद्ध किया है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता दबंग खान यानी सलमान खान यानी सलमान खान भारतीय फिल्म अभिनेता भारतीय फिल्म अभिनेता जिन्हें दबंग खान के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और टेलीविजन व्यक्तित्व जो है हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। तीस साल से अधिक से अधिक के फिल्म कैरियर में सलमान खान कई पुरस्कार मिले मिले हैं और जिसमें एक फिल्म निर्माता के रूप में दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और अभिनय के लिए दो फिल्मफेयर पुरस्कार भी शामिल है। उन्हें मीडिया के मीडिया में भारतीय सिनेमा के सबसे व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक के रूप में उद्धत किया गया उद्धृत किया जाता है। फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया में टॉप पेड सौ सौ सेलिब्रिटी और एंटर एंटरटेनर्स की अपनी 2015 की सूची में शामिल किया था शामिल किया था। सलमान खान के साथ बंदे सूची में बंदे सूची में इकहत्तरवें नंबर के लिए अमिताभ बच्चन दोनों की कमाई दोनों की कमाई तैतीस पॉइंट तैतीस पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर के डॉलर के हैं और फोर्ब्स फोर्ब्स 2018 की दुनिया भर में टॉप में से सेलिब्रिटी इंटरटेनर्स की सूची में सूची के अनुसार में खान सलमान खान सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर की कमाई के साथ बिरासी रैंक रैंक के साथ सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय अभिनेता हैं। और दोस्तों बात करें अभिनेता सलमान खान ने अपने अभिनय के अलावा अपने अभिनय के अलावा इनकी इनकी शुरुआत अपने पाठक कथा सलीम खान के सबसे बड़े बेटे सलमान खान सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म बॉबी हो तो बीवी हो तो ऐसी से उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ किया था और जिसके बाद जिसके बाद मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी और मैं उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका निभाई। सलमान खान ने बॉलीवुड में 1990 के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन सहित कई कई प्रस्तुतियों के भूमिकाएं जारी जारी रखी और उन्नीस सौ चौरानवे एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे और action thriller film Karan Arjun उन्नीस सौ पंचानवे, comedy Bobby comedy Biwi number one उन्नीस सौ निन्यानवे और पारिवारिक ड्रामा हम आप हम साथ साथ है उन्नीस सौ निन्यानवे। सन 2000 के दशक में गिरावट गिरावट की एक एक संक्षिप्त संचित अवधि के बाद खान ने 2010 में दबंग को दबंग खान 2010 में रेडी 2011 एक था टाइगर 2012 किक 2014 और सुल्तान जैसी सफल एक्शन फ़िल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर अधिक स्टार हासिल किया। 2016 और टाइगर ज़िंदा है। 2017 में अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तोता प्रस्तोता और अपने अपने चैरिटी चैरिटी भी चैरिटी भी गाइड हनी ह्यूमन ह्यूमन फाउंडेशन और माध्यम से माध्यम से माननीय कारणों माननीय कारणों में बढ़ाव बढ़ाव देता है और खान का खान का ऑफ़ स्क्रीन जीवन विवा, जीवन विवादों जीवन विवादों और कानूनी पे, कानूनी पेश, परेशानियों से भरा हुआ है और 2015 में उन्होंने लापरवाही से लापरवाही से कई फ़िल्मों में नहीं काम किया है। सलमान खान की उन्नीस सौ सैंतालीस से सन 2020 तक वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली दस फ़िल्मों में अभिनय किया है, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। सलमान खान पाठक कथा लेखक सल, लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक, उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमान जिन्होंने सलमान नाम नाम अपना था और और 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुआ। खान का पा, पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमान खान और सलीम सलीम का तलाक हो गया था और उन्होंने उन उनके पिता उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी की थी और उनके पिता के उनके पिता के साथ बच्चे के बच्चे के बंधन बंधन शत्रुता शत्रुतापूर्ण हो गए और वर्षों बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी और इनके दादा दादी और आकार अल्लाह को अल्लाह कोजई और पशु थे। सलमान खान ने अपने अभिनय की अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से फ़िल्म फ़िल्म बीबी हो तो ऐसी से किया था, जो सहायक भूमिका में निभाई थी।
सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक फिल्म, रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में प्रमुख भूमिका में निभाई, जब जो उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। अपनी रियल अपने रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एक पथ का दर्ज हासिल किया था। बाद में उन्होंने निर्देशक सूरज आर बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहायक किया सहयोग किया है और सह कलाकार माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे में पुरस्कार पुरस्कार सत्र के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीते। इसके इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और इसमें वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने की राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और और कई और बहुत सारे बहुत ज़्यादा पैसों की कलेक्शन किया था और अधिक से का अधिक से कमाई दुनिया भर में और इस फिल्म ने अधिक से अधिक पैसों की कमाई की और कमाई दुनिया भर में 1.13 मिलियन यूएस 18 मिलियन। यह यह फिल्म साल की सबसे बॉलीवुड फिल्म बॉलीवुड फिल्म हिट बन गई थी और यह बॉक्स ऑफिस पर इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सूची में सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस पर इन बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह अब यह अब तक की एक चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ शाहरुख खान के साथ अभिनय किया और दोनों ने दोनों ने भाइयों को भूमिका निभाई जो प, जो पारिवारिक शत्रु जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मार मार मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं पुनर्जन्म लेते हैं और करण के रूप में उनकी करण के रूप में उनकी भूमिका उन्हें उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशक में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह इसमें भी दिखाई दिए और राज कंवर के निर्देशक में तीस राज कंवर के निर्देशक ने जीत को हिट कर दिया और उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार।
पूर्व डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी, जहां उन्होंने जन्म के समय से अलग हुए और जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग-अलग फिल्मों में काम किया, जिसमें उनकी पहली film release romantic comedy film Pyaar Kiya तो डरना क्या, जो काजल के साथ थी और जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफल सफलताओं में से एक थी। और इसके बाद मध्यम मध्यम रूप से सफल नाटक जब प्यार जब प्यार किसी से होता है आया, जिसके जिससे जिससे सलमान खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिससे अपने बेटे होने के वादा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के खान के प्रदर्शन ने अनुकूल अनुकूल आलोचनात्मक समीक्षा अर्जित की और उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक बिरा एक विस्तारित कैमियो में एक एक विस्तारित कैमियो में थी कैमियो में भी किया है और जिसके लिए उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता श्रेणी के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ निन्यानवे में सलमान खान सलमान खान ने तीन फिल्मों में अभिनय अभिनय किया, हम साथ साथ है और एस्टे और we stand united, Biwi number one और हम दिल दे चुके सनम हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और संजय और अजय देवगन के साथ, जिस जिसने उन्हें फिल्म फेयर में एक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नाटक नामांकन दिलाया। पुरस्कार और पुरस्कार फिल्म में उनके प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई और जिसमें रेडिफ रेडिफ की शर्मिला टेलीकॉम ने कहा कि सल, सलमान खान सलमान खान प्यारे हैं और वह नाटकीय दृश्य में नाटकीय दृश्य में हैम और करते हैं और लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्य को करते हैं और बहुत ही सहज दिखाते हैं। सन 2000 में सन 2000 में खान सलमान खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जो जिसके सेरोगेट बच्चे के जन्म के मुद्दे को मुद्दे को संबोधित किया है। इसमें खान ने सलमान खान ने एक अमीर उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी को बंजा होने के बाद एक सेरोगेट सेरोगेट मां का काम काम पर रखता है।
रेडिफ रेडिफ की रेडिफ की कुशन सुकन्या वर्मा ने लिखा कि फ़िल्म में एक बेतु, एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन कलाकारों की सहज प्रदर्शन की इसकी अन्य खामोशी की काम करने के मदद मिली। और उन्नीस और 2007 की शुरुआत में कलाकार की टुकड़ियों वाली फ़िल्म सलमान खान ए एक्स में से की थी और वह बॉलीवुड फ़िल्म में Marigold and Marigold and an adventure in India में अमेरिकी अभिनेत्री अली आर्टर के साथ दिखाई दिए। फ़िल्म में एक भारतीय पुरुष और एक अमेरिकी महिला के प्रेम कहानी बताई गई थी। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री महिमा मकवाना। महिमा मकवाना एक भारतीय अभिनेत्री है जो टेलीविज़न शो के साथ साथ हिंदी और तेलुगु भाषा की फ़िल्मों में भी काम करती है। और इन्हें मिले जब हम हम तुम और बालिका बालिका वधू में वधू के साथ वधू के साथ टेलीविज़न में प्रवेश करने के बाद महिमा मकवाना प्रमुखता से बढ़ी और जी टीवी के लोकप्रिय लोकप्रिय शो आरोप शो आरोप शो ओपेरा और सपने सपने सुहाना लड़का लड़ लड़कपन के लड़कपन में अपने चरित्र रचना रचने के माध्यम से एक घरेलू नाम बन गया। जिसके बाद वह वह आगे आगे बढ़ी और अन्य टेलीविज़न शो में मुख्य भूमिका के साथ खुद को खुद को एक मो, खुद को एक होनहार टीवी अभिनेत्री में से एक के रूप में स्थापित करने के लिए फ़िल्म फ़िल्म आठ फ़िल्म को आठ अंठावन करोड़ का कलेक्शन किया था और इस फ़िल्म का, इस फ़िल्म ने कमाई के मामले में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया था और इस फ़िल्म को ब्लॉकबस्टर साबित कर दिया गया था। फ़िल्म एक आम किसान, फ़िल्म की कहानी के बारे में बात करें तो फ़िल्म एक आम किसान के जीवन पर एक कहानी के साथ खुलती है, जहां उसे अपनी ज़मीन बेचने के लिए मजबूर किया जाता है और अपनी ज़मीन के खेत मज, खेत मजदूर मजदूर के रूप में काम करता है। ऐसी ही एक कहानी है राहुल रुवैया पाटिल राहुल रुवैया पाटिल की उनके उनके पिता उनके पिता दत्ताराम ने भी अपनी जमीन बेच दी थी और अपनी जमीन के चौकीदार के रूप में रह रहे हैं। और एक दिन जमीन और एक दिन जमींदार शिंदे राहुल्या के पिता की पिटाई करता है और थके हुए राहुल्या उसे अपनी जमीन वापस लाने की चुनौती देते हैं। जल्द ही जल्द ही उनका परिवार पुणे में शिफ्ट शिफ्ट हो जा, हो शिफ्ट हो जाता है और जहां पति जहां पिता पुत्र दोनों एक सब्जी बाजार में कुल्ली का काम करते हैं। एक दिन जैसे ही स्थानीय गुंडे एक बुढ़े एक बुढ़े व्यक्ति से जबरन पैसा वसूल कर लेते हैं। राहुल राहुल्या की उसकी पिटाई करता है और जेल में बंद जेल में बंद हो जाता है और वह उसकी मुलाकात स्थानीय विधायक के साथ ताकतवर गैंगस्टर नया नया से होती है होती है उसका समर्थन है। जेल से बाहर आने के बाद रा, राहुल ने नया नया से नया से हाथ मिलाया और इसी बीच उसे एक चाय बेचने वाला मंडा से मंडा से भी प्यार हो जाता है। राहुल ने गलती से मेयर की हत्या हत्या करने के बाद जल्द ही अपना नाम कमा कमा लिया और नया नया ने वहां मौजूद लोगों को झूठे प्रशंसा पत्रों के साथ हत्या हत्या को हत्या को आत्मा के रूप में गढ़कर गढ़कर उसे फिर से फिर से जमानत दे, दे देती है और राहुल्या अपनी नई प्रसिद्धि अपने नई प्रसिद्धि के साथ सब्जी विक्रेता सब्जी सब्जी विक्रेता को समझाने समस्याओं को हल करने का वादा करके यह वादा करता है कि वह उनकी वह उनकी उपज को मजबूत मौजूदा कीमतों मौजूदा कीमतों से अधिक अधिक दरों पर खरीदेगा और हालांकि हालांकि विक्रेताओं विक्रेताओं द्वारा उनकी सराहना की जाती है, लेकिन दत्ताराम ने उसे आविष्कार कर आविष्कार कर, कर दिया और जल्द ही राहुल्या नया के गिरोह में एक प्रमुख सदस्य है और एक दिन पिता पिता और दया पिता और दया नया से शिकायत करते हैं और कि वो राहुल्या के राहुल्या के शिक्षक मास्टर जी के मास्टर जी के स्वा स्वामित्व वाली भूमि पर सब कब्जा करने में विफल रहे। राहुल्या दोनों अपना अपना निजी हिसाब चुका चुकाता है चुकाता करते हैं और अपने परिवार के सामने उसे गोली मारकर जमीन पर कब्जा कर लेता है। अन्य फिर से नया फिर से फिर से मास्टर जी के चाचा को हत्या बनाकर उसे बाहर निकालती है। अब अब तक कि राहुल को उसके परिवार ने पूरी तरह से आविष्कार कर दिया है और उसे और उसे उसके घर से बाहर निकाल दिया गया है। हालांकि मंदा राहुल से अधिकांश है और लेकिन उसका मानना है कि यह वह निर्दोष है और एक दिन नया राहुल्या को अपनी जन्मदिन की पार्टी में अम्र अम अंतिमता करती है और एक मोड में राहुल्या राहुल्या ने उस रात की उस रात की उसकी हत्या कर दी और यह मानते हुए कि उसने उसने अपनी मां और बहन से यौन संबंध बनाए और इलाके के पुलिसकर्मियों एसआई राजीव राजवीर सिंह हत्या के गवाह है और राहुल्या को शारीरिक विवाह के शारीरिक विवाद के बाद सलाखे के पीछे डाल देता है और कई महीनों के बाद वह जमानत पर बाहर आया। राहुल्या अब शहर का गैंगस्टर है और हर कोई उसे उससे डरता है और एक रात एक रात एक पूर्व किशोर सिद्धार्थ उर्फ सिद्धू मदद के लिए राहुल से मिलने आता है और राहुल्या उसे अपना भाई बना लेता है। इसी बीच राजीव इसी बीच रा, राजीव राहुल्या को परिवार पर दया आती है और वह लगातार राहुल को कानून हाथ हाथ में लेने पर गंभीर प्रमाण परिमाण परिणाम भुग परिणाम भुगतने की चेतावनी देता है। लेकिन वह एक बाहर वो लेकिन वह एक बाहर हो जाता है और राजीव राजीव अब गैंगस्टर हो हो राजीव अब गैंगस्टर गैंगस्टरों के भाग्य को खुद पर छोड़ने का फैसला करता है। यह जानते हुए कि एक दूसरे के गिरोह में गिरोह को मारने पर कवेल केवल केवल एक ही छूटेगा और एक और वह एक दूसरे को जानने जाने बिना गिरोह के दोनों दोनों के सदस्यों को सदस्य की हत्या करके अंत गिरोह की प्रति प्रति प्रतिदिन प्रतिदिनता को और तेज करता है। और राहुल्या हालांकि अब अब एक राहुल्या अब एक अमीर आदमी है और अकेलापन महसूस महसूस करता है। जैसे ही वह बाजार में जाता है और दत्ताराम उसका दत्ताराम उसका तिरस्कार तिरस्कार करता है और मंदा के पिता सत्या सत्या भी।
राहुल्या पर चिल्ला चिल्लाते हैं और कि वह अपनी बेटी की शादी उससे कभी नहीं करेंगे। गुस्से में राहुल राहुल ने उसे मार उसे मारा और मंदा फिर राहुल को मारता है और अब और उसे संबंध तोड़ लेता है। राहुल्या अब भी गैंगस्टर है और अब अब और और भी खूंखार है और वह जबरन जबरन वसूल शुरू करता है और वह कई लोगों की भूमि पर कब्जा करता है। वह दत्ता दत्ताराम की भूमिका पर अपनी नजरें घुमाता है और सिद्धे सिद्धे को मारकर अपना प्रति प्रतिशोध लेता है और एक उत्साहित राहुल्या ने दत्ताराम को दत्ताराम को खबर खबर सजा की, लेकिन वह राहुल्या के जबर जबरदस्त तरीके से कारण जबरदस्त तरीके के कारण हमेशा की तरह खुश नहीं है। भूमि वास्त भूमि बस्तियों में भूमि बस्तियों में से एक के दौरान वह एक खुशहाल परिवार में आता है और जहां की पिता को अपने बेटों को उपलब्धियों पर गौरव होता है और राहुल का अब हृदय परिवर्तन हुआ। जैसे ही वह बाजार में लौटता है और वह दर, वह दाता राम से मिलता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है और वह राजनीति और वह राजनीति में शामिल हो जाएगा। और दत्ताराम ने कहा कि उनके पास अपने तरीके के सुधारने के लिए सुधारने के कई मौके थे, लेकिन उन लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। जैसे जैसे ही राहुल्या जाने वाली होती है और मंदा अपनी मंगेतर से उसका परिचय करती है। स्थानीय विधायक को राहुल्या को राजनीति में शामिल होने की सूचना दी दी जाती है और और राहुल्या की हत्या के लिए पिता और दया को सुझाव दिया जाता है। विनायक चतुर्थ विनायक चतुर्थी के विनायक चतुर्थी के दिन पर राजवीर राजवीर और मुठ मुठभेड़ मुठभेड़ और हत्या हत्या विधायक और दोनों राहुल की हत्या के लिए पुणे की सड़क पर उनका पीछा करते हैं। राहुल ने जल्द जल्द से सिंधु को घटना के बारे में फोन किया और उसे सभी को सूचित करने के लिए कहा और सिद्ध को सिद्ध और राहुल बाजार पहुंचे और इसी बीच दत्ताराम भी राजीव को फोन करता है और घटना की सूची सूचना देता है और घटना की सूचना देता है और वह दोनों को पकड़ और वह बाजार में आता है और राहुल्या अब छिपाकर बाहर आती है और दोनों दोनों को दोनों का सामा, सामना दयापित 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 जोड़ी से होता है। जैसे ही दोनों को पकड़ लिया जाता है, राहुल्या ने खुद को पुलिस से पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और सिद्धि ने सिद्धि ने अपनी बंदूक अपनी बंदूक निकाली और राहुल्या को गोली मार दी और जिससे उसकी मौत हो गई। वह बताता है कि वह मास्टर जी का पो, पोता है और उसने बाजार में राहुल्या की हत्या करके अपनी मौत का बदला लेने का वादा किया। राज राजवीर फिर मुठभेड़ मुठभेड़ करता है और दोनों को मार देता है। जैसे ही राहुल्या के साथ वह अंतिम संस्करण किया जा रहा है, हर कोई रोता है और दत्ताराम पागलपन हो दत्ताराम पागलपन पागलपन से हंसते हैं और क्योंकि उन्होंने कम से कम एक बार मुस्कुराने के लिए राहुल के शब्दों की याद दिला याद दिला दी जाती है। राजीव के जाने के बाद वह श्वेता वह सोचता है कि तीन सौ एकड़ के मालिक होने के बावजूद राहुल्या को केवल छः फीट जमीन केवल छः फीट जमीन की जरूरत है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता आयुष शर्मा एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने जीजा सलमान खान अपने जीजा सलमान खान के production love story love story 2018 से फिल्म करियर की शुरुआत की। उनकी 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 नवीनत नवीनत film at Antim the final truth 2021 की समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से प्र, प्रसारित थी और जिन्होंने जिसने उन्होंने सलमान खान के साथ अभिनय किया था। आयुष शर्मा का जन्म 26 अक्टूबर 1990 को मंडी हिमाचल प्रदेश में हुआ था और अनिल और सुनीता शर्मा के घर हुआ था। उनका एक भाई आर्या शर्मा और वह और वह वेद्रा वेद्रा का कांग्रेस नेता पंडित खुश राम के पोते हैं। 2018 में आयुष शर्मा ने वरीना हुसैन के साथ लव लव यात्री के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जिसने नोवी जिसमें नवोदित नवोदित अभिराज अभिराज मीनावाला द्वारा निर्देशित किया गया था और सलमान खान फिल्म्स के तरह तहत सलमान खान द्वारा निर्मित किया गया था। 2020 में 2020 में वह संगीत वीडियो सजा दो हज़ार बीस में बीस में वह संगीत वीडियो मंजा मंजा से मंजा में सई मांजरेकर सई मांजरेकर के साथ दिखाई दिए, जिस विशाल मिश्रा में जिस विशाल मिश्रा में लिखा और संगीत वृद्ध किया है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता दबंग खान यानी सलमान खान यानी सलमान खान भारतीय फिल्म अभिनेता भारतीय फिल्म अभिनेता जिन्हें दबंग खान के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और टेलीविजन व्यक्तित्व जो है हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। तीस साल से अधिक से अधिक के फिल्म कैरियर में सलमान खान कई पुरस्कार मिले मिले हैं और जिसमें एक फिल्म निर्माता के रूप में दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और अभिनय के लिए दो फिल्मफेयर पुरस्कार भी शामिल है। उन्हें मीडिया के मीडिया में भारतीय सिनेमा के सबसे व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक के रूप में उद्धत किया गया उद्धृत किया जाता है। फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया में टॉप पेड सौ सौ सेलिब्रिटी और एंटर एंटरटेनर्स की अपनी 2015 की सूची में शामिल किया था शामिल किया था। सलमान खान के साथ बंदे सूची में बंदे सूची में इकहत्तरवें नंबर के लिए अमिताभ बच्चन दोनों की कमाई दोनों की कमाई तैतीस पॉइंट तैतीस पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर के डॉलर के हैं और फोर्ब्स फोर्ब्स 2018 की दुनिया भर में टॉप में से सेलिब्रिटी इंटरटेनर्स की सूची में सूची के अनुसार में खान सलमान खान सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर की कमाई के साथ बिरासी रैंक रैंक के साथ सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय अभिनेता हैं। और दोस्तों बात करें अभिनेता सलमान खान ने अपने अभिनय के अलावा अपने अभिनय के अलावा इनकी इनकी शुरुआत अपने पाठक कथा सलीम खान के सबसे बड़े बेटे सलमान खान सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म बॉबी हो तो बीवी हो तो ऐसी से उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ किया था और जिसके बाद जिसके बाद मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी और मैं उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका निभाई। सलमान खान ने बॉलीवुड में उन्नीस सौ नब्बे के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन सहित कई कई प्रस्तुतियों के भूमिकाएं जारी जारी रखी और उन्नीस सौ चौरानवे एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे और action thriller film Karan Arjun उन्नीस सौ पंचानवे, comedy Bobby comedy Biwi number one उन्नीस सौ निन्यानवे और पारिवारिक ड्रामा हम आप हम साथ साथ है उन्नीस सौ निन्यानवे। सन 2000 के दशक में गिरावट गिरावट की एक एक संक्षिप्त संक्षिप्त अवधि के बाद खान ने 2010 में दबंग को दबंग खान 2010 में रेडी 2011 एक था टाइगर 2012 किक 2014 और सुल्तान जैसी सफल एक्शन फ़िल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर अधिक स्टार हासिल किया। 2016 और टाइगर ज़िंदा है 2017 में अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तोता प्रस्तोता और अपने अपने चैरिटी चैरिटी भी चैरिटी भी गाइड हनी ह्यूमन ह्यूमन फाउंडेशन और माध्यम से माध्यम से माननीय कारणों माननीय कारणों में बढ़ाव बढ़ाव देता है और खान का खान का ऑफ़ स्क्रीन जीवन विवा जीवन विवादों जीवन विवादों और कानूनी पे कानूनी पेश परेशानियों से भरा हुआ है और 2015 में उन्होंने लापरवाही से लापरवाही से कई फ़िल्मों में नहीं काम किया है। सलमान खान की उन्नीस सौ सैंतालीस से सन 2020 तक वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली दस फ़िल्मों में अभिनय किया है, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। सलमान खान पाठक कथा लेखक सल, लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक, उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमान जिन्होंने सलमान नाम नाम अपना था और और 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुआ। खान का पा, पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमान खान और सलीम सलीम का तलाक हो गया था और उन्होंने उन उनके पिता उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी की थी और उनके पिता के उनके पिता के साथ बच्चे के बच्चे के बंधन बंधन शत्रुता शत्रुतापूर्ण हो गए और वर्षों बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी और इनके दादा दादी और आकार अल्लाह को अल्लाह कोजई और पशु थे। सलमान खान ने अपने अभिनय की अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से फ़िल्म फ़िल्म बीबी हो तो ऐसी से किया था, जो सहायक भूमिका में निभाई थी।
सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक फिल्म, रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में प्रमुख भूमिका में निभाई, जब जो उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। अपनी रियल अपने रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एक पथ का दर्ज हासिल किया था। बाद में उन्होंने निर्देशक सूरज आर बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहायक किया सहयोग किया है और सह कलाकार माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे में पुरस्कार पुरस्कार सत्र के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीते। इसके इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और इसमें वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने की राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और, और कई और बहुत सारे बहुत ज़्यादा पैसों की कलेक्शन किया था और अधिक से का अधिक से कमाई दुनिया भर में और इस फिल्म ने अधिक से अधिक पैसों की कमाई की और कमाई दुनिया भर में 1.13 मिलियन, यूएस 18 मिलियन। यह यह फिल्म साल की सबसे बॉलीवुड फिल्म बॉलीवुड फिल्म हिट बन गई थी और यह बॉक्स ऑफिस पर इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सूची में सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस पर इन बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह अब यह अब तक की एक चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ शाहरुख खान के साथ अभिनय किया और दोनों ने दोनों ने भाइयों को भूमिका निभाई जो प, जो पारिवारिक शत्रु जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मार मार मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं पुनर्जन्म लेते हैं और करण के रूप में उनकी करण के रूप में उनकी भूमिका उन्हें उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशक में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह इसमें भी दिखाई दिए और राज कंवर के निर्देशक में तीस राज कंवर के निर्देशक ने जीत को हिट कर दिया और उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार।
पूर्व डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी, जहां उन्होंने जन्म के समय से अलग हुए और जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग-अलग फिल्मों में काम किया, जिसमें उनकी पहली film release romantic comedy film Pyaar Kiya तो डरना क्या, जो काजल के साथ थी और जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफल सफलताओं में से एक थी। और इसके बाद मध्यम मध्यम रूप से सफल नाटक जब प्यार जब प्यार किसी से होता है आया, जिसके जिससे जिससे सलमान खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिससे अपने बेटे होने के वादा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के खान के प्रदर्शन ने अनुकूल अनुकूल आलोचनात्मक समीक्षा अर्जित की और उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक बिरा एक विस्तारित कैमियो में एक एक विस्तारित कैमियो में थी कैमियो में भी किया है और जिसके लिए उन्होंने करण जौहर के निर्देशक में दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। और सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता श्रेणी के लिए उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्नीस सौ निन्यानवे में सलमान खान सलमान खान ने तीन फिल्मों में अभिनय अभिनय किया, हम साथ साथ है और एस्टे और we stand united, Biwi number one और हम दिल दे चुके सनम हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और संजय और अजय देवगन के साथ, जिस जिसने उन्हें फिल्म फेयर में एक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नाटक नामांकन दिलाया। पुरस्कार और पुरस्कार फिल्म में उनके प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई और जिसमें रेडिफ रेडिफ की शर्मिला टेलीकॉम ने कहा कि सल, सलमान खान सलमान खान प्यारे हैं और वह नाटकीय दृश्य में नाटकीय दृश्य में हैम और करते हैं और लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्य को करते हैं और बहुत ही सहज दिखाते हैं। सन 2000 में सन 2000 में खान सलमान खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जो जिसके सेरोगेट बच्चे के जन्म के मुद्दे को मुद्दे को संबोधित किया है। इसमें खान ने सलमान खान ने एक अमीर उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी को बंजा होने के बाद एक सेरोगेट सेरोगेट मां का काम काम पर रखता है।
रेडिफ रेडिफ की रेडिफ की कुशन सुकन्या वर्मा ने लिखा कि फ़िल्म में एक बेतु एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन कलाकारों की सहज प्रदर्शन की इसकी अन्य खामोशी की काम करने के मदद मिली। और उन्नीस और 2007 की शुरुआत में कलाकार की टुकड़ियों वाली फ़िल्म सलमान खान ए एक्स में से की थी और वह बॉलीवुड फ़िल्म में Marigold an Marigold an an adventure in India में अमेरिकी अभिनेत्री अली आर्टर के साथ दिखाई दिए। फ़िल्म में एक भारतीय पुरुष और एक अमेरिकी महिला के प्रेम कहानी बताई गई थी। दोस्तों, बात करें भारतीय फ़िल्म अभिनेत्री महिमा मकवाना। महिमा मकवाना एक भारतीय अभिनेत्री है जो टेलीविज़न शो के साथ साथ हिंदी और तेलुगु भाषा की फ़िल्मों में भी काम करती है। और इन्हें मिले जब हम हम तुम और बालिका बालिका वधू में वधू के साथ वधू के साथ टेलीविज़न में प्रवेश करने के बाद महिमा मकवाना प्रमुखता से बढ़ी और जी टीवी के लोकप्रिय लोकप्रिय शो आरोप शो आरोप शो ओपेरा और सपने सपने सुहाना लड़का लड़ लड़कपन के लड़कपन में अपने चरित्र रचना रचने के माध्यम से एक घरेलू नाम बन गया। जिसके बाद वह वह आगे आगे बढ़ी और अन्य टेलीविज़न शो में मुख्य भूमिका के साथ खुद को खुद को एक मो खुद को एक होनहार टीवी अभिनेत्री में से एक के रूप में स्थापित करने के लिए 2021 में महिमा मकवाना के महिमा मकवाना ने सलमान खान और आयुष शर्मा की अभिनीत semi hit action thriller film Antim The Final Truth से सेलि Antim The Final Truth से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की। लेकिन वह एक बाहर वो लेकिन वह एक बाहर हो जाता है और राजीव राजीव अब गैंगस्टर हो हो राजीव अब गैंगस्टर गैंगस्टरों के भाग्य को खुद पर छोड़ने का फैसला करता है। यह जानते हुए कि एक दूसरे के गिरोह में गिरोह को मारने पर कवेल केवल केवल एक ही छूटेगा और एक और वह एक दूसरे को जानने जानने बिना गिरोह के दोनों दोनों के सदस्यों को सदस्य की हत्या करके अंत गिरोह की प्रति प्रति प्रतिदिन प्रतिदिनता को और तेज करता है और राहुल्या हालाँकि अब अब एक राहुल्या अब एक अमीर आदमी है और अकेलापन महसूस महसूस करता है जैसे ही वह बाज़ार में जाता है और दत्ताराम उसका दत्ताराम उसका तिरस्कार तिरस्कार करता है और मंदा के पिता सत्या सत्या भी राहुल्या पर चिल्ला चिल्लाते हैं और कि वह अपनी बेटी की शादी उससे कभी नहीं करेंगे। गुस्से में राहुल राहुल ने उसे मार उसे मारा और मंदा फिर राहुल को मारता है और अब और उसे संबंध तोड़ लेता है। राहुल अब भी गैंगस्टर है और अब अब और और भी खूंखार है और वह जबरन जबरन वसूल शुरू करता है और वह कई लोगों की भूमि पर कब्जा करता है। वह दत्ता दत्ताराम की भूमिका पर अपनी नजरें घुमाता है और सीधे सीधे को मारकर अपना प्रति प्रतिशोध लेता है और एक उत्साहित राहुल्या ने दत्ताराम को दत्ताराम को खबर खबर सजा की, लेकिन वह राहुल्या के जबर जबरदस्त तरीके से कारण जबरदस्त तरीके के कारण हमेशा की तरह खुश नहीं है। भूमि वास्ते भूमि बस्तियों में भूमि बस्तियों में से एक के दौरान वह एक खुशहाल परिवार में आता है और जहां की पिता को अपने बेटों को उपलब्धियों पर गौरव होता है और राहुल का अब हृदय परिवर्तन हुआ। जैसे ही वह बाजार में लौटता है और वह दर, वह दाता राम से मिलता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है और वह राजनीति और वह राजनीति में शामिल हो जाएगा। और दत्ताराम ने कहा कि उनके पास अपने तरीके के सुधारने के लिए सुधारने के कई मौके थे, लेकिन उन लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। जैसे जैसे ही राहुल्या जाने वाली होती है और मंदा अपनी मंगेतर से उसका परिचय करती है। स्थानीय विधायक को राहुल्या को राजनीति में शामिल होने की सूचना दी दी जाती है और और राहुल्या की हत्या के लिए पिता और दया को सुझाव दिया जाता है। विनायक चतुर्थ विनायक चतुर्थी के विनायक चतुर्थी के दिन पर राजवीर राजवीर और मुठ मुठभेड़ मुठभेड़ और हत्या हत्या विधायक और दोनों राहुल की हत्या के लिए पुणे की सड़क पर उनका पीछा करते हैं। राहुल ने जल्द जल्द से सिंधु को घटना के बारे में फोन किया और उसे सभी को सूचित करने के लिए कहा और सिद्ध को सिद्ध और राहुल बाजार पहुंचे और इसी बीच दत्ताराम भी राजीव को फोन करता है और घटना की सूची सूचना देता है और घटना की सूचना देता है और वह दोनों को पकड़ और वह बाजार में आता है और राहुल्या अब छिपाकर बाहर आती है और दोनों दोनों को दोनों का सामा, सामना दयापित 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 जोड़ी से होता है। जैसे ही दोनों को पकड़ लिया जाता है, राहुल्या ने खुद को पुलिस से पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया और सिद्धि ने सिद्धि ने अपनी बंदूक अपनी बंदूक निकाली और राहुल्या को गोली मार दी और जिससे उसकी मौत हो गई। वह बताता है कि वह मास्टर जी का पो, पोता है और उसने बाजार में राहुल्या की हत्या करके अपनी मौत का बदला लेने का वादा किया। राज राजवीर फिर मुठभेड़ मुठभेड़ करता है और दोनों को मार देता है। जैसे ही राहुल्या के साथ वह अंतिम संस्करण किया जा रहा है, हर कोई रोता है और दत्ताराम पागलपन हो दत्ताराम पागलपन पागलपन से हंसते हैं और क्योंकि उन्होंने कम से कम एक बार मुस्कुराने के लिए राहुल के शब्दों की याद दिला याद दिला दी जाती है। राजीव के जाने के बाद वह श्वेता वह सोचता है कि तीन सौ एकड़ के मालिक होने के बावजूद राहुल्या को केवल छः फीट जमीन केवल छः फीट जमीन की जरूरत है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता आयुष शर्मा एक भारतीय अभिनेता है जो हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। उन्होंने अपने जीजा सलमान खान अपने जीजा सलमान खान के production love story love story 2018 से फिल्म कैरियर की शुरुआत की। उनकी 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 नवीनत नवीनत film at Antim The Final Truth 2021 की समीक्षकों और व्यावसायिक रूप से प्र, प्रसारित थी और जिन्होंने जिसने उन्होंने सलमान खान के साथ अभिनय किया था। आयुष शर्मा का जन्म 26 अक्टूबर 1990 को मंडी हिमाचल प्रदेश में हुआ था और अनिल और सुनीता शर्मा के घर हुआ था। उनका एक भाई आर्या शर्मा और वह और वह वेद्रा वेद्रा का कांग्रेस नेता पंडित खुश राम के पोते हैं। 2018 में आयुष शर्मा ने वरीना हुसैन के साथ लव लव यात्री के साथ बॉलीवुड में शुरुआत की, जिसने नोवी जिसमें नवोदित नवोदित अभिराज अभिराज मीनावाला द्वारा निर्देशित किया गया था और सलमान खान फिल्म्स के तरह तहत सलमान खान द्वारा निर्मित किया गया था। 2020 में 2020 में वह संगीत वीडियो सजा दो हज़ार बीस में बीस में वह संगीत वीडियो मंजा मंजा से मंजा में सई मंजेकर सई मांजरेकर के साथ दिखाई दिए, जिस विशाल मिश्रा में जिस विशाल मिश्रा में लिखा और संगीत वृद्ध किया है। दोस्तों बात करें भारतीय फिल्म अभिनेता दबंग खान यानी सलमान खान यानी सलमान खान भारतीय फिल्म अभिनेता भारतीय फिल्म अभिनेता जिन्हें दबंग खान के नाम से भी जाना जाता है। भारतीय फिल्म अभिनेता, फिल्म निर्माता और टेलीविजन व्यक्तित्व जो है हिंदी फिल्मों में काम करते हैं। तीस साल से अधिक से अधिक के फिल्म कैरियर में सलमान खान कई पुरस्कार मिले मिले हैं और जिसमें एक फिल्म निर्माता के रूप में दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और अभिनय के लिए दो फिल्मफेयर पुरस्कार भी शामिल है। उन्हें मीडिया के मीडिया में भारतीय सिनेमा के सबसे व्यावसायिक रूप से सफल अभिनेताओं में से एक के रूप में उद्धत किया गया उद्धृत किया जाता है। फोर्ब्स ने उन्हें दुनिया में टॉप पेड सौ सौ सेलिब्रिटी और एंटर एंटरटेनर्स की अपनी 2015 की सूची में शामिल किया था शामिल किया था। सलमान खान के साथ बंदे सूची में बंदे सूची में इकहत्तरवें नंबर के लिए अमिताभ बच्चन दोनों की कमाई दोनों की कमाई तैतीस पॉइंट तैतीस पॉइंट पाँच मिलियन डॉलर के डॉलर के हैं और फोर्ब्स फोर्ब्स 2018 की दुनिया भर में टॉप में से सेलिब्रिटी इंटरटेनर्स की सूची में सूची के अनुसार में खान सलमान खान सैंतीस पॉइंट सैंतीस पॉइंट सात मिलियन डॉलर की कमाई के साथ बिरासी रैंक रैंक के साथ सर्वोच्च रैंक वाले भारतीय अभिनेता हैं। और दोस्तों बात करें अभिनेता सलमान खान ने अपने अभिनय के अलावा अपने अभिनय के अलावा इनकी इनकी शुरुआत अपने पाठक कथा सलीम खान के सबसे बड़े बेटे सलमान खान सलमान खान ने अपने अभिनय करियर की शुरुआत फिल्म बॉबी हो तो बीवी हो तो ऐसी से उन्नीस सौ अट्ठासी में सहायक भूमिका के साथ किया था और जिसके बाद जिसके बाद मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी और मैं उन्नीस सौ नवासी में एक प्रमुख भूमिका निभाई। सलमान खान ने बॉलीवुड में उन्नीस सौ नब्बे के दशक में रोमांटिक ड्रामा हम आपके हैं कौन सहित कई कई प्रस्तुतियों के भूमिकाएं जारी जारी रखी और उन्नीस सौ चौरानवे एक्शन कॉमेडी अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे और action thriller film Karan Arjun उन्नीस सौ पंचानवे, comedy Bobby comedy Biwi number one उन्नीस सौ निन्यानवे और पारिवारिक ड्रामा हम आप हम साथ साथ है उन्नीस सौ निन्यानवे। सन 2000 के दशक में गिरावट गिरावट की एक एक संक्षिप्त संक्षिप्त अवधि के बाद खान ने 2010 में दबंग को दबंग खान 2010 में रेडी 2011 एक था टाइगर 2012 किक 2014 और सुल्तान जैसी सफल एक्शन फ़िल्मों में मुख्य भूमिका निभाकर अधिक स्टार हासिल किया। 2016 और टाइगर ज़िंदा है 2017 में अपने अभिनय करियर के अलावा सलमान खान एक टेलीविज़न प्रस्तोता प्रस्तोता और अपने अपने चैरिटी चैरिटी भी चैरिटी भी गाइड हनी ह्यूमन ह्यूमन फाउंडेशन और माध्यम से माध्यम से माननीय कारणों माननीय कारणों में बढ़ाव बढ़ाव देता है और खान का खान का ऑफ़ स्क्रीन जीवन विवा, जीवन विवादों जीवन विवादों और कानूनी पे कानूनी पेश परेशानियों से भरा हुआ है और 2015 में उन्होंने लापरवाही से लापरवाही से कई फ़िल्मों में नहीं काम किया है। सलमान खान की उन्नीस सौ सैंतालीस से सन 2020 तक वर्ष की सबसे अधिक कमाई करने वाली दस फ़िल्मों में अभिनय किया है, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में, जो हिंदी सिनेमा के इतिहास में किसी भी अभिनेता के लिए सबसे अधिक है। सलमान खान पाठक कथा लेखक सल, लेखक सलीम खान और उनकी पत्नी और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक के सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमान जिन्होंने सलमान नाम नाम अपना था और और 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक हिंदू माँ और एक मुस्लिम पिता के घर पैदा हुआ। खान का पा, पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ है और उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमान खान और सलीम सलीम का तलाक हो गया था और उन्होंने उन उनके पिता उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी की थी और उनके पिता के उनके पिता के साथ बच्चे के बच्चे के बंधन बंधन शत्रुता शत्रुतापूर्ण हो गए और वर्षों बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी और इनके दादा दादी और आकार अल्लाह को अल्लाह कोजई और पशु थे। सलमान खान ने अपने अभिनय की अपने अभिनय की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी से फ़िल्म फ़िल्म बीबी हो तो ऐसी से किया था, जो सहायक भूमिका में निभाई थी।
सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक फिल्म, रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा फिल्म मैंने प्यार किया उन्नीस सौ नवासी में प्रमुख भूमिका में निभाई, जब जो उस समय की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में उन्नीस सौ चौरानवे में सलमान खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। अपनी रियल अपने रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही और लेकिन पिछले कुछ वर्षों में एक पथ का दर्ज हासिल किया था। बाद में उन्होंने निर्देशक सूरज आर बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहायक किया सहयोग किया है और सह कलाकार माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ उन्नीस सौ पंचानवे में पुरस्कार पुरस्कार सत्र के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीते। इसके इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और इसमें वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने की राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता और, और कई और बहुत सारे बहुत ज़्यादा पैसों की कलेक्शन किया था और अधिक से का अधिक से कमाई दुनिया भर में और इस फिल्म ने अधिक से अधिक पैसों की कमाई की और कमाई दुनिया भर में 1.13 मिलियन यूएस 18 मिलियन। यह यह फिल्म साल की सबसे बॉलीवुड फिल्म बॉलीवुड फिल्म हिट बन गई थी और यह बॉक्स ऑफिस पर इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर सूची में सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस पर इन बॉक्स ऑफिस इंडिया के अनुसार यह अब यह अब तक की एक चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन की करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ शाहरुख खान के साथ अभिनय किया और दोनों ने दोनों ने भाइयों को भूमिका निभाई जो प, जो पारिवारिक शत्रु जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा जो पारिवारिक शत्रुओं द्वारा मार मार मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं पुनर्जन्म लेते हैं और करण के रूप में उनकी करण के रूप में उनकी भूमिका उन्हें उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे में फिल्मफेयर सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार के लिए नामांकित कर दिया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशक में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह इसमें भी दिखाई दिए और राज कंवर के निर्देशक में तीस राज कंवर के निर्देशक ने जीत को हिट कर दिया और उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार।
पूर्व डेविड धवन द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी, जहां उन्होंने जन्म के समय से अलग हुए और जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई थी। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग-अलग फिल्मों में काम किया, जिसमें उनकी पहली film release romantic comedy film Pyaar Kiya तो डरना क्या, जो काजल के साथ थी और जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफल सफलताओं में से एक थी।